मिडियलिस्ट की जंग लगातार खतरनाक होती जा रही है अब तक परदे के पीछे से इसराइल पर हमला करने वाला इरान अब खुल कर वार पलट वार कर रहा है पिछले 6 मेने में इरान इसराइल पर दो बार हमला कर चुका है एक अक्टूबर को हुए इरानी हमलों का इसराइल ने भी बद्रापूरा कर दिया है इसराइल ने 25 दिन बाद इरान को उसी की भाशा में जवाब दे कर अपना इंतिकाम लिया इसराइल इसराइल ने दावा किया कि इरान में सैने ठीकानों पर सटीक हमले हुए इसराइल ने अमेरिका को बताया कि उसने इरान के मिलिटरी ठीकानों, पावर प्लांट और ओयल रिफाइनरी पर हवाई हमला किया ऐसा नहीं है कि इरान को इसराइल के संभावित हमलों का अंदेशा नहीं था इरान भी इसराइल के जवाबी हमले को लेकर पूरी तरह से तयार था ऐसा दावाई कि इरान को उसके सहयोगी देश रूस ने भी बड़ा अलर्ट दिया था रूस ने इस्राइल के हवाई हमलों से पहले ही इरान को चितामनी दी थी बताया जाता है कि खूफिया जनकारी इस्राइल के इरानी सैने ठीकानों पर हमलों की घोशना से कुछ घंटे पहले दी गई थी स्काइ न्यूज अरेविया की रिपोर्ट के मताबिक एक अक्टूबर को इरान के हमले के जवाब में इस्राइल के दूसरे दौर के हमले से कुछ घंटे पहले रूस ने तहरान को खूफिया जनकारी मुहया कराई थी बावजद इसके इरान को नुकसान हुआ इरान ने पुष्टि किये कि इसराइल ने राजधानी तहरान के साथ सत अन इलाकों में भी मिलिटरी साइट्स को निसाना बनाया इरान ने कहा कि जो धमाके सुनाई दिये विए इसराइली हमले को रोकने वाली एयर डिफेंस सिस्टम के सक्री होने के कारण थे इरान ने कहा कि उन्हें इसराइली हमलों से ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ इरान ने पुष्टि की है कि इसराइली हवाई हमले में उसकी एयर डिफेंस फोर्स के चार सैनिक मारे गए हैं रिपोर्ट के मुताविक मरने वाले सभी लोग इरानी एयर डिफेंस से जुड़े थे हाला कि इरान ने उनकी तैनाती की जगह नहीं बताई है वही इसराइल ने अपने हमलों के बाद इरान से हिसाब बराबर होने की बात की साथी इसराइल ने चितामनी देखी अगर तेहरान ने हमलों का जबाब दिया तो उसे भारी कीमत चुकानी पड़ेगी साथी अमेरिका और विटेन दोनों ने ही इरान से संगर्स को और बढ़ाने से बचने का अग्रह किया बही इसराइल के इरान पर हमलों को लेकर रूस ने भी कड़ी प्रितिकरिया दी है रूस ने अंदेशा जताया है कि ताजा हमले मिडेलिस्ट के तनाव को बढ़ा सकते हैं साथी इसराइल और इरान का संगर्स काफी बढ़ सकता है इस दोरान रूसी विदेश मंतराले के प्रवक्ता मारिया जखारोवा ने कहा कि इराके में चल रही विस्पोटक विद्धी चिंता जनक है हम सभी संबद्धित पक्षों से सयम बरतने, हिंसा को रोकने और इस्तिती को विनाश कारी हालात में बदलने से रोकने का आहवान करते हैं इरान को जवाबी का रवाई के लिए उकसाना बंद करना और और नियंतर विद्धी के चक्र से मुक्त होना आवर्शक है इरान पर हुए इसराइली हमले पर इरानी न्यूज एजनसी तस्नीम ने कहा कि इरान इसराइल के किसी भी हमले का जवाब देने के लिए तैयार है मामूली बताया और IDF पर हमले को लेकर बढ़ा चढ़ा कर दावे करने का आरोफ लगाया यि लो बतायो को लाकान इड़ा उने की दोगा jurisdiction kay में ड़गा है में इड़ारा कि अ झाल झाल